क्या आपको पता है, Ayurved के अनुसार जब भी आप कुछ खाते हैं तो उस भोजन का पाचन होने के पश्चात उस भोजन का जो सर्वश्रेष्ठ भाग होता है वो रस धातु में परिवर्तित हो जाता है। और आप इसको कुछ इस प्रकार समझ सकते हैं, जो कुछ भी आपने खाया है उसका निचोड़ रस धातु में परिवर्तित हो जाता है और इस रस धातु का कार्य होता है हमारे शरीर को शक्ति प्रदान करना, संतुष्टि प्रदान करना, प्रसन्नता प्रदान करना और अगली धातु का पोषण करना। अब यही रस धातु जब इसका पाचन होता है तो इसका सर्वश्रेष्ठ भाग रक्त धातु में परिवर्तित हो जाता है। बाकी जो कुछ अपशिष्ट पदार्थ रह जाता है जिसे रस धातु का मल कहा जाता है वो कफ के रूप में शरीर से बाहर निकलता है। यहाँ आप कफ दोष के साथ कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों अलग-अलग चीजें। इसका और भी अधिक डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको चाहिए कि किस धातु की कमी से क्या समस्याएं हो सकती है, क्या अधिकता से समस्याएं हो सकती है, किस तरह उनसे छुटकारा प्राप्त किया जा सकता है, आधुनिक दृष्टिकोण से ये क्या चीजें हैं, तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताइएगा। मैं प्रयास करूंगा हर एक धातु के ऊपर एक विस्तृत वीडियो बनाकर आप सभी के लिए उपलब्ध करवा पाऊं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब जो रस धातु के पाचन के पश्चात हमें रक्त धातु प्राप्त हुई है, उसका भी पाचन होने के पश्चात उसका सर्वश्रेष्ठ भाग मांस धातु में परिवर्तित हो जाता है और उसका अपशिष्ट पदार्थ पित्त में कन्वर्ट हो जाता है। यहां भी आप पित्त दोष के साथ कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों ही अलग-अलग चीजें हैं। अब मांस धातु का पाचन होने के पश्चात उसका सर्वश्रेष्ठ भाग मेद धातु में परिवर्तित हो जाता है और इसका अपशिष्ट पदार्थ जो होता है वो खमल के रूप में परिवर्तित हो जाता है। मतलब शरीर में जहां पर भी खाली स्थान है, खाली अंग है, वहां पर जो मल दिखाई देता है वो खमल कहलाता है। जैसे कान, नाक, आंखों या हमारे प्रजनन अंगों पर एकत्रित होने वाला मल। अब हमें प्राप्त हुई मेद धातु और इसका सर्वश्रेष्ठ भाग अस्थि धातु में परिवर्तित हो जाता है और इसका मल स्वेद मतलब पसीने के रूप में दिखाई देता है। अस्थि के बारे में आपको बताने से पहले एक छोटी सी बात बता देना चाहूंगा। ये इतना अधिक विस्तृत विषय है, इसके ऊपर चाहें तो दो से तीन घंटे की एक क्लास भी तैयार की जा सकती है, इतना अधिक विस्तृत विषय है ये। चलिए, अब जो अस्थि धातु में परिवर्तन हुआ उसका सर्वश्रेष्ठ भाग मज्जा के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, जिसे बोन मैरो भी आजकल बहुत से लोग कहते हैं, और उसका जो अपशिष्ट पदार्थ होता है वो बालों के रूप में दिखाई देता है। जी हाँ, Ayurved में बालों को अस्थि का मल कहा गया है, इसलिए आपको जितनी भी अच्छी बालों को पोषण प्रदान करने वाली औषधियां मिलेंगी उन सभी को प्रयोग करने पर किसी न किसी रूप में हमारी अस्थि धातु को भी पोषण प्राप्त हो रहा होता है। अब जो मज्जा धातु है उसका सर्वश्रेष्ठ भाग शुक्र में परिवर्तित होता है और जो मज्जा धातु का अपशिष्ट है वो हमारी स्किन के ऊपर मौजूद चिकनाहट होती है, जो नेचुरल ऑयल स्किन से निकलता है, वो उसमें कन्वर्ट हो जाता है। और शुक्र, इसका मतलब केवल वीर्य नहीं है, महिलाओं में ये उनके अंडाणुओं को सूचित करेगा, वहीं पुरुषों में उनके शुक्राणुओं को। और इस शुक्र का जो सर्वश्रेष्ठ भाग होता है वही ओज में परिवर्तित होता है और इसी कारण Ayurved में ब्रह्मचर्य को एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। ओज को भी दो भागों में विभक्त किया गया, हालांकि इसके विषय पर फिर कभी चर्चा करेंगे। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।